राजस्थान की राजदानी जैपुर के ची कलब में हुई फाइरिंग के मामले में गैंक्सटर लॉरेंस बिष्णूई को गुरुवार को फीडियो कॉन्फरेंसिंग के सहारे, कोट में पेश किया गया जहां कोट ने लॉरेंस को साथ दिन के लिए जैपूर पुलिस को रिमान में दे दिया है। अब जवाहर सरकल थाना पुलिस जी कलब फाइरिंग को लेकर उसके गुर को और हत्यारों से संबतित मामलों पर पूछताच करेगी। आपको बता दे पंजाब से प्रोडक्शन वारेंट पर गिरफतार कर जैपूर लाने के बाद पुलिस ने भीड में कोई अस समाजी खटना से बचने के लिए वीडियो कॉन्फरेंसिंग के जरिये गैंग्स्टर लॉरेंस बिश्णोई को पेश किया था। उसे जवाहर सरकल थाने के हवालाद में कड़ी सुरक्शा के बीच रखा जाएगा। इस मामले पर अडिशनल पुलिस कमिशनर ने कहा कि लॉरेंस बिश्णोई इसे पूछताच के बाद आन्ने बदमाशों को भी गिरफतार किया जाएगा। बदमाशों को किसी भी हाल में बक्षा नहीं जाएगा। गौड तलब है कि जवार सरकिल थाना इलाके में इस्तित जी कलब पर हुई फाइरिंग मामले में लॉरेंस बिश्णोई को प्रोड़क्शन वारेंट पर गिरफतार कर वुदवार शाम को ही जैपुर लाया गया। कलब पर फाइरिंग करने से पहले मालिक को पांच करोड़ रुपए की रंगदारी के लिए धमकाये गया था। जिसके बाद देश्ण फ़लाने के लिए 17 राउंड फाइर किये गए। इस कांड में अनमोल बिश्णोई और रितिक बॉक्सर के भी नाम सामने आए। दोनों लॉरेंस के लिए ही काम करते हैं और फिलाल विदेश में बताया जा रहे हैं। के राजस्थान नेटवर्क को भी खंगाल जाएगा और साथ ही उसके गुर को और शार्फ शूटर्स के बारे में तमाम जानकारिया जुटाई जाएगी। फिलाल इस केस में रिमान पूरी होने पर उसे वापस पंजाब पुलिस के हवाले कर दिया जाएगा। के राजस्थान जाएगागा दिया एकारिया जाएगा जाएगां। कि उस्ट बाहाँ जाएगां। कर दो